प्रेजेंट के Indefinite Tense की पहचान होती है ता ते ती, और चूंकि ये प्रेजेंट है इसलिए ता ते ती के बाद है, हैं, हो, हूं आ सकता है। इंपॉर्टेंट ये है समझना कि ता ते ती जब हम कह रहे हैं तो क्रिया, उस सेंटेंस की जो भी क्रिया होगी उसके साथ में ता ते ती लग के आएगा। जैसे मैं जाता हूं, जाना ये क्रिया है, उसके साथ में लग के आया ता, जाता, है ना, जाना क्रिया है, जाता बोल दिया। अ, वो मुझसे मिलता है, मिलना, मिलना क्रिया है, वर्ब है, उसके साथ में ता लग गया, वो मुझसे मिलता है, वो मुझसे मिलती है, हम आपसे मिलते हैं। तो ताते ती के साथ है, हैं, हो, हूं जब सेंटेंसेस में आता है तो वो सेंटेंस होते हैं प्रेजेंट के Indefinite Tense के सेंटेंस। इसके रूल्स क्या हैं आपके सामने लिखे हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस, सकारात्मक वाक्य जिनमें नहीं का प्रयोग नहीं होता। नेगेटिव सेंटेंस जिनमें नहीं का प्रयोग होता है और नहीं की वजह से ही यहां पर नॉट भी आ रहा है। इंटरोगेटिव यानी प्रश्नवाचक, जहां पर क्वेश्चन मार्क आपको सेंटेंस में दिखेगा, सेंटेंस में कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेगेटिव इंटरोगेटिव यानी प्रश्न भी पूछा जाएगा और सेंटेंस नेगेटिव भी होगा। ठीक है, इनके रूल्स देखिए। सबसे पहले एक चीज को आपको पता होना चाहिए जब भी आप किसी सेंटेंस को बनाएंगे, सब्जेक्ट, ये जो सब्जेक्ट है इसके हिसाब से ही चीजें आगे चलती हैं। और सब्जेक्ट क्या होते हैं, या तो सिंगुलर या प्लूरल। सिंगुलर मतलब एक है जो सिंगुलर, एक से ज्यादा है प्लूरल। और ये जो सिंगुलर और प्लूरल हैं ये या तो फर्स्ट पर्सन होंगे, सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन। आई, आई मतलब मैं, आई एक फर्स्ट पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, वी एक फर्स्ट पर्सन प्लूरल सब्जेक्ट है, यू हमेशा सेकंड पर्सन सब्जेक्ट है और हमेशा ही प्लूरल माना जाता है, इसका कोई सिंगुलर फॉर्म नहीं मानी जाती। और ये जो जितने भी सब्जेक्ट हैं, he, she, this, that, it, या कोई भी singular noun, singular noun, noun का मतलब नेम, सिंगुलर मतलब कोई एक, किसी एक व्यक्ति का नाम, किसी एक जगह का नाम, किसी एक चीज का नाम, ये सभी नाउन है। अगर एक है तो सिंगुलर, एक से ज्यादा है तो प्लूरल। ये सभी हैं थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट, ये सभी हैं थर्ड पर्सन के प्लूरल सब्जेक्ट। अब चूंकि सब्जेक्ट के हिसाब से ही आगे चीजें होंगी, इसलिए मैं आपको ये बता दूं, इस टेंस में डज और डू का यूज किया जाता है, लेकिन अफर्मेटिव सेंटेंस में नहीं, नेगेटिव सेंटेंस में, नेगेटिव में, इंटरोगेटिव में या नेगेटिव इंटरोगेटिव में। कहां पर डज का यूज होता है, कहां पर डू का, यह समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में हमेशा ध्यान रखिए यूज होगा डज।
और इसके अलावा बाकी जितने भी सब्जेक्ट हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर हो, चाहे वो फर्स्ट पर्सन का प्लूरल हो वी, या सेकंड पर्सन हो यू, या फिर थर्ड पर्सन के जितने भी प्लूरल सब्जेक्ट होंगे, इन सभी के साथ में क्या लगेगा? डू। कई बार स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं, कहते हैं सिंगुलर में डज लगता है, प्लूरल में डू लगता है। नहीं, अगर सिंगुलर में डज लगता है तो फिर तो आई के साथ भी डज लगेगा, लेकिन आई के साथ कभी डज नहीं लगता है। यह हमेशा ध्यान रखना है। डज का यूज केवल थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में और डू का यूज बाकी सभी सब्जेक्ट्स के साथ। यह बात क्लियर हो गई। अच्छा, अब आ जाइए स्ट्रक्चर्स पे। अफर्मेटिव सेंटेंस जब हम बनाते हैं, सबसे पहले हम लिखते हैं सब्जेक्ट, उसके बाद उस सेंटेंस में जो भी वर्ब है, जो भी क्रिया है, उसकी फर्स्ट फॉर्म। इस टेंस में वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म का ही यूज किया जाता है। और इस बात को मैं आपको बहुत डिटेल में समझा रहा हूं बच्चों की तरह, इसी तरह से आपको सीखना है ताकि आप कोई गलती ना करें। अब आ जाते हैं एस ई एस पे। देखिए, सेंटेंस में जो भी वर्ब है, जो भी क्रिया है, उसके साथ में एस या ई एस लग जाता है। लेकिन कब लगाया जाता है? जब सब्जेक्ट हमारा हो थर्ड पर्सन सिंगुलर। अगर हमारा सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इनमें से कोई, ठीक है, ही है, शी है, दिस है, दैट है, इट है, कोई भी एक सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर प्रोनाउन है, ऐसे में अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो मैं क्या करूंगा, क्रिया के साथ, वर्ब के साथ एस लगा दूंगा या फिर ई एस लगा दूंगा। अब सवाल यह है कि कहां पर मैं एस लगाऊंगा और कहां पर मैं ई एस लगाऊंगा। 99% केसेस में तो आप एस लगा देते हैं। जैसे वो खेलता है तो खेलने को प्ले कहते हैं, प्ले के साथ लगा देते हैं एस। लेकिन कुछ ऐसे केस हैं जहां पर वर्ब के साथ क्या लगता है, ई एस। कहां पर लगता है, एक हिंट के तौर पे अगर आप देखें, जब भी किसी वर्ब के एंड में होता है ओ तो ई एस लगता है और हम कह देते हैं गोज। एक्स होता है जब किसी वर्ब के एंड में मिक्स, ये क्रिया है, मिक्स मतलब मिलाना, एक्स आ गया जब भी किसी क्रिया के एंड में ई एस लग जाता है और हम कह देते हैं मिक्सेस। मिस, डबल एस आता है जिस वर्ब के एंड में ई एस लगता है उसके साथ। जिस भी क्रिया के एंड में एस एच आता है ई एस लगता है उसके साथ। तो ये हैं चार आपको रूल्स, थोड़ा सा अगर आप ध्यान रखना चाहें तो रख सकते हैं। जैसे जैसे आप सेंटेंसेस को बनाएंगे आपको चीजें याद हो जाएंगी। तो ये है। अब।
थोड़ा सा एक इंटरेस्टिंग चीज आपके सामने आएगी। आप देख रहे हैं ट्राई, ये भी एक वर्ब है, अप्लाई भी एक वर्ब है, एंजॉय भी एक वर्ब है। एंजॉय मतलब मजे करना, एंजॉय करना, प्ले मतलब खेलना। आप देख रहे हैं कि यहां पर वाई से एंड हो रहे हैं ये वर्ब्स, लेकिन इनके साथ में लग रहा है एस। जबकि यहां पर क्या हो रहा है कि ट्राई को, अगर ट्राई के साथ मेरे को एस लगाना है तो वाई को कट कर रहे हैं और ट्राइस बना दे रहे हैं, टी आर आई ई एस। और यहां पर भी अप्लाई में वाई को कट कर रहे हैं और अप्लाइज बना दे रहे हैं। तो एक्चुअली होता क्या है, ऐसा कहा जाता है कि वाई से पहले अगर कोई वॉवल है यानी स्वर है, जैसे ओ ए ए ई आई ओ यू, ये वॉवल होते हैं। जब भी वॉवल हो वाई से पहले, ऐसे में आप सीधा सीधा बस एस लगा देंगे और आप कह देंगे एंजॉय से प्लेस। लेकिन अगर वाई से पहले कोई कॉन्सोनेंट है जैसे आर या एल, ऐसे में आप वाई को हटाएंगे और आई ई एस लगा देंगे और तब यहां पर यूज करेंगे। ठीक है, ये सब प्रैक्टिस से आएगा। तो ये है अफर्मेटिव का रूल। अब देखिए नेगेटिव का रूल है सब्जेक्ट, उसके बाद डज या डू का यूज करेंगे। डज का यूज कब करेंगे? जब सब्जेक्ट क्या होगा, थर्ड पर्सन सिंगुलर, और बाकी सभी केसेस में डू। उसके बाद आप नॉट का यूज करेंगे, फिर वर्ब की first form, objective part. Interrogative sentence की शुरुआत हमेशा ही डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर से होती है, जैसे what, why, where, how, which. ठीक है, उसके बाद आती है जो भी उस सेंटेंस की ऑक्सिलरी वर्ब है, डज या डू। ऑक्सिलरी वर्ब कह सकते हो या हेल्पिंग वर्ब भी कह सकते हो आप। उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और फिर ऑब्जेक्टिव पार्ट और question mark. Negative interrogative sentence में हमेशा ध्यान रखिए, बिल्कुल इंटेरोगेटिव की तरह बनता है, सिर्फ सब्जेक्ट के बाद नॉट का यूज हो जाता है, यह हमेशा का रूल है। स्पेशल केस, जैसे मैंने आपको सिंपल सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर्स में बताया था, ये स्पेशल केस तब यूज होते हैं जब सेंटेंस में सब्जेक्ट ही पूछा जाता है। यानी सब्जेक्ट देखिए कहीं पे आप देख रहे हैं सब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है, यानी जब आपसे क्वेश्चन ही पूछा जाता है और डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर सब्जेक्ट को ही रेफर करती है। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है कोई बात नहीं, अभी आपको सब समझ में आएगा जब सेंटेंस आपके सामने आएंगे। जब सेंटेंस में सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा जाता है, ऐसे केस में स्पेशल केस कहते हैं, और वहां पर इंटरोगेटिव और नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने का रूल थोड़ा सा डिफरेंट होता है। और ये रूल कुछ वैसा ही होता है जैसा अफर्मेटिव का। ये देखिए यहां पर सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो सब्जेक्ट ही इसमें डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर होगा, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद वैसे ही एस ई एस का यूज, उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट, और ये देखिए नेगेटिव की तरह ही बन रहा है। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस काफी हद तक नेगेटिव की तरह ही बनते हैं। अभी एग्जाम्पल्स आपके सामने आएंगे। तो सबसे पहला एग्जाम्पल लेते हैं।
रवि इस कुर्सी को घसीटता है। आपको इस सेंटेंस को देख करके आपको क्लियर हो गया कि इस सेंटेंस में कहीं पे नॉट नहीं है तो ये नेगेटिव नहीं है, कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया तो ये इंटरोगेटिव नहीं है। ये सेंटेंस एक अफर्मेटिव सेंटेंस है। मेरा सब्जेक्ट कौन है? सब्जेक्ट वो होता है जो किसी काम को करता है। रवि इस कुर्सी को घसीटता है। घसीटने का काम रवि करता है, इसलिए रवि सब्जेक्ट है। तो सब्जेक्ट हो गया रवि। अभी शुरुआत में पहली टेंस को बड़े ध्यान से समझना है ताकि आगे चीजें आसान हो जाएं। रवि लिख दिया, ठीक है, सब्जेक्ट है रवि। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब क्रिया है यहां पर घसीटना। घसीटने को क्या कहते हैं? घसीटने को कहते हैं drag, D R A G, drag. तो मैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिख दूंगा ड्रैग, ये मैंने लिख दिया। अब उसके बाद एस ई एस का यूज क्या मैं इसके साथ करूं या ना करूं, ये एक सवाल है। मैं कब करूंगा? जब मेरा सब्जेक्ट होगा थर्ड पर्सन सिंगुलर। तो देखिए, क्या आपका सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है? ये देखिए, ये तो कुछ नहीं है रवि। रवि क्या है? एक सिंगुलर नाउन है, यानी किसी एक व्यक्ति का नाम है। नाउन क्या होता है? नाम होता है किसी व्यक्ति का, जगह का, चीज का। तो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के केस में तो मुझे वर्ब के साथ एस या ई एस का यूज करना पड़ेगा। इसका मतलब मुझे यहां पर एस या ई एस लगाना पड़ेगा। तो जैसा मैंने आपको बताया, 99% केसेस में तो एस ही लगता है, ई एस तो कुछ खास केसेस में लगता है और वो आपके सामने है। तो रवि ड्रैग्स, इसका मतलब है रवि घसीटता है। अब क्या घसीटता है? ये कुर्सी घसीटता है। इस कुर्सी को घसीटता है मतलब ये कुर्सी, दिस चेयर। तो ये सेंटेंस मेरा बना रवि ड्रैग्स दिस चेयर। अच्छा, इसी सेंटेंस को अगर मैं नेगेटिव बनाना चाहूं, रवि कुर्सी नहीं घसीटता है, रवि नेगेटिव में, रवि, अब रवि के साथ डज लगाऊं या डू लगाऊं? अब देखिए, रवि चूंकि एक थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है तो उसके साथ तो डज लगेगा। रवि डज नॉट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्रिया है घसीटना, घसीटने को ड्रैग कहते हैं। रवि डज नॉट ड्रैग ये चेयर, दिस चेयर। अब यहां पर हमेशा ध्यान रखिए, नेगेटिव सेंटेंस है, वहां पर एस ई एस थोड़ी लगाना है। एस ई एस तो केवल अफर्मेटिव सेंटेंस में लगेगा, वो भी थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। नेगेटिव सेंटेंस में तो एस ई एस लगना ही नहीं है। तो Ravi does not drag this chair, Ravi इस कुर्सी को नहीं घसीटता है, ये नेगेटिव सेंटेंस हो गया।
अफर्मेटिव बनाया, नेगेटिव बनाया। अब जरा एक काम करते हैं, इंटरोगेटिव बना लेते हैं। इंटरोगेटिव यानी प्रश्न पूछ लेते हैं। तो प्रश्न पूछने के लिए सबसे इजी तरीका इससे पहले क्या लगा देते हैं, क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है? क्या, क्या लगा दिया तो इंटरोगेटिव बन गया। अब देखिए, ये बात मैं पहले भी बता चुका हूं, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं क्योंकि जिन्होंने नहीं देखा उनको पता होना चाहिए। जब भी आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए और उस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हो, ऐसे में कभी भी डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का यूज नहीं किया जाता। अब मेरा मतलब क्या है कहने का, देखिए मैंने क्या बोला, मैंने कहा क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है, मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं। आप कह सकते हैं यस या आप कह सकते हैं नो, है ना। क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है, यस या नो। आप यस या नो में आंसर दे सकते हैं, इसलिए डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर यहां पर बिल्कुल नहीं आएगा। अच्छा, कब आएगा? जैसे मान लीजिए मैं आपसे पूछूं रवि क्या घसीटता है, तो आप कह देंगे यस या नो। इससे काम चलेगा? नहीं चलेगा। आपको बताना पड़ेगा कि क्या घसीटता है। या तो आप बता देंगे कि कुर्सी घसीटता है, या फिर आप कहेंगे मुझे नहीं पता कि क्या घसीटता है। पर आपको कुछ कहना पड़ेगा। आप केवल यस या नो में नहीं जवाब दे सकते जब मैं आपसे पूछूं कि रवि क्या घसीटता है। तो इसलिए वहां पर तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर क्या के लिए व्हाट आएगा। लेकिन जब मैं कहता हूं क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है, तो आप कह सकते हैं यस या नो। इसलिए यस या नो में जब आप क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं तो यहां पर मैं W H family member use नहीं करूंगा, सीधा सेंटेंस को शुरू करूंगा डज या डू से। अब डज से शुरू करूं या डू से, ये डिपेंड करेगा इस बात पे कि मेरा सब्जेक्ट क्या है। जब मेरा सब्जेक्ट एक थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो मुझे तो डज से ही शुरू करना पड़ेगा। तो मैं कहूंगा डज रवि, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, घसीटना यानी drag, does Ravi drag this chair. देखिए बनाना इस फॉर्मेशन के हिसाब से, तो इंटरोगेटिव सेंटेंस, क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है, does Ravi drag this chair. अब ये जो सेंटेंस था, अगर मैं थोड़ा सा इसको नेगेटिव भी कर दूं, क्या रवि इस कुर्सी को नहीं घसीटता है, नॉट ला दूं, does Ravi not drag this chair, simple है ना, नेगेटिव इंटरोगेटिव तो लिख देता हूं। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर देखिए दो सेंटेंस आपके सामने है, क्या रवि इस कुर्सी को घसीटता है क्या, तो ये बात मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, does Ravi drag this chair, ये तो सिंपल है, मैं लिख देता हूं।
लेकिन अब ये जो सेंटेंस है, रवि क्या घसीटता है, इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में नहीं दे सकते। आपको बताना पड़ेगा कि वो क्या घसीटता है। या तो आपको पता है तो आप बताइए, या आपको नहीं पता है तो आप कहेंगे नहीं मुझे नहीं पता कि वो क्या घसीटता है। लेकिन आप यस या नो में खाली आंसर नहीं कर सकते, इसलिए यहां पर क्या के लिए W H family member what का यूज होगा। What does Ravi drag, सही है ना? What does Ravi drag, ठीक है। तो दोनों सेंटेंसेस हमें क्लियर हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में दे सकते हैं, इसलिए मैंने यहां पर W H family member what का यूज नहीं किया। लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर हम यस या नो में नहीं दे सकते, इसलिए मैंने W H family member what का यूज किया। अब मैंने आपके सामने लिखे दो सेंटेंस, कुर्सी को कौन घसीटता है और दूसरा सेंटेंस पढ़ाई कौन नहीं करता है। अब देखिए सेंटेंस इंटरोगेटिव है दोनों, ठीक है, ये नेगेटिव भी है, नहीं का यूज हो रहा है। तो मुझे मन में आएगा कि इंटरोगेटिव सेंटेंस ये हो गया, नेगेटिव इंटरोगेटिव ये हो गया, तो इनके हिसाब से बनाऊंगा। लेकिन सवाल ये है कि इन सेंटेंसेस में सब्जेक्ट कौन है पता ही नहीं, सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रहे हैं। कुर्सी को कौन घसीटता है, घसीटने का काम कौन करता है पता ही नहीं। मान लीजिए राहुल करता है, रवि करता है, रंजय करता है, सलीम करता है, मुजीब करता है, भाई जो भी करता है वही तो सब्जेक्ट है। तो जब मैं कह रहा हूं कुर्सी को कौन घसीटता है, तो ये कौन, हु, ये W H family member subject के बारे में ही पूछ रही है। इसका मतलब जब W H family member subject के बारे में ही पूछता है, ऐसे में स्पेशल केस के हिसाब से इंटरोगेटिव सेंटेंस को बनाएंगे। और यहां पर भी आप देखिए, पढ़ाई कौन नहीं करता है, जो नहीं करता है वही तो सब्जेक्ट है। तो वो सब्जेक्ट, जैसे मैं कहूं पढ़ाई रवि नहीं करता है, तो करने का काम कौन नहीं करता, रवि। तो सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रहे हैं और नेगेटिव भी है, इसलिए नेगेटिव इंटरोगेटिव के इस फॉर्मेशन के हिसाब से बनाएंगे। तो अब जरा इस सेंटेंस को बनाते हैं। कुर्सी को कौन घसीटता है, हु, और घसीटने को ड्रैग कहते हैं, ड्रैग। अब एस या ई एस लगाएं या ना लगाएं, एस और ई एस तो तब लगेगा जब थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होगा। अब यहां पर तो सब्जेक्ट दिया ही नहीं हुआ है, लेकिन डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर जिस सब्जेक्ट के बारे में पूछ रही है वो एक है या एक से ज्यादा, सोचिए जरा ध्यान से। अगर वो एक है तभी तो मैं पूछ रहा हूं कुर्सी को कौन घसीटता है, कोई एक होगा। अगर एक से ज्यादा का इंप्रेशन होता मेरे दिमाग में, जब मैं ये क्वेश्चन आपसे पूछता और मुझे लगता कि कुर्सी को एक आदमी नहीं घसीटता, एक से ज्यादा लोग घसीटते हैं, तो मैं आपसे कैसे क्वेश्चन पूछता, कुर्सी को कौन घसीटते हैं, घसीटते हैं, मैं ये पूछता।
इसका मतलब ये जो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर है कौन, वो एक व्यक्ति को रेफर कर रही है, तभी मैं पूछ रहा हूं कुर्सी को कौन घसीटता है। यानी मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, क्वेश्चन पूछने वाला मैं हूं, मेरे दिमाग में ये चल रहा है कि कोई एक आदमी है जो कुर्सी को घसीटता है, मुझे बताइए कौन है वो। तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर कौन, हु, ये किसी एक को, थर्ड पर्सन सिंगुलर को रेफर कर रहा है, इसलिए एस या ई एस का यूज किया जाएगा और ड्रैग के साथ में आप एस का यूज करते हैं। हु ड्रैग्स, और ऑब्जेक्टिव पार्ट में आया कुर्सी, the chair, who drags the chair. अब यहां पर देखिए, पढ़ाई कौन नहीं करता है, हु, अब हु के साथ डज लगे डू लगे, डज तब लगेगा जब थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होगा, और मैं ये मान रहा हूं कि किसी एक व्यक्ति की बात हो रही है। पढ़ाई कौन नहीं करता है, मान लीजिए आप मेरे पास आए, आपने कहा देखिए यहां पर दस लोग बैठे हैं, इनमें से एक आदमी ऐसा है जो पढ़ाई नहीं करता है, और तब मैं आपसे पूछूं पढ़ाई कौन नहीं करता है, तो इसका मतलब किसी एक को रेफर कर रहा हूं। हु, ऐसे में एक को रेफर कर रहा हूं तो डज आएगा। हु डज नॉट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब क्रिया क्या है यहां, पढ़ाई करना, पढ़ाई करने को स्टडी कहते हैं। हु डज नॉट स्टडी. अब जरा सोचिए, अगर ये सेंटेंस होता पढ़ाई कौन नहीं करते हैं, तो मैं कहता who do not study, do not study, क्योंकि तब मैं ये मानता कि जो सब्जेक्ट हैं, जो पढ़ाई नहीं करते हैं, जिनके बारे में पूछ रहा हूं, वो एक से ज्यादा है। मैं पानी में अपनी उंगली डुबोता हूं, तातेती आ गया और है है हो हूं, ठीक है, तो ये present indefinite tense है, क्योंकि डुबाना, डुबाना एक क्रिया है और उस क्रिया के साथ लग करके आ रहा है ता, इसलिए ये present indefinite tense है। डुबोने का काम कौन करता है, मैं, तो सब्जेक्ट हूं मैं, मैं मतलब आई, और आप जानते हैं इन सब के साथ तो डू लगेगा, ठीक है। अब ये सेंटेंस है कैसा, ये सेंटेंस है अफर्मेटिव, क्योंकि इसमें नॉट भी कहीं नहीं आ रहा है, इंटरोगेटिव भी नहीं है, तो अफर्मेटिव सेंटेंस के रूल के हिसाब से सब्जेक्ट हूं मैं, आई। डुबोने को क्या कहते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, डुबोने को डिप करना कहते हैं, dip, D I P dip, I dip. अब डिप के साथ एस लगेगा या नहीं लगेगा, सोचिए। देखिए एस ई एस तो केवल तब लगता है जब थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होता है, आई तो थर्ड पर्सन सिंगुलर है ही नहीं, थर्ड पर्सन सिंगुलर तो ये है, आई तो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर है, इन सब के साथ तो आप जानते हैं एस ई एस का यूज नहीं होगा, केवल थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ होगा, तो डिप के आगे एस नहीं आएगा। और उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट।
ऑब्जेक्टिव पार्ट क्या है? पानी में अपनी उंगली, ये पूरा ऑब्जेक्टिव पार्ट है। सब्जेक्ट हूं मैं, उसके बाद वर्ब है डिप, डुबोना, उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट। तो कैसे सेंटेंस को बनाऊंगा? आई डिप, मैं डिप करता हूं यानी मैं डुबोता हूं। क्या डुबोता हूं? अपनी उंगली, माय फिंगर। कहां डुबोता हूं? पानी में, इनटू द वाटर। अच्छा, इनटू का यूज तब किया जाता है जब आप किसी चीज के अंदर घुसते हैं, जैसे कि कमरे के अंदर घुसना तो इनटू हो गया, उंगली जैसे पानी के अंदर घुसेगी तो इनटू यूज हो गया। ठीक है, प्रेपोजिशन में ज्यादा क्लियर होगा, लेकिन एक आइडिया दे रहा हूं। तो ये सेंटेंस बन गया, I dip my finger into the water. अगर इस सेंटेंस को नेगेटिव बना लूं, मैं पानी में अपनी उंगली नहीं डुबोता हूं, negative, I do not, do लगेगा ना, क्यों लगेगा? आई के साथ क्या लगेगा? Do. I do not dip my finger into the water, simple है। अगर इंटरोगेटिव बना लूं, क्या मैं पानी में अपनी उंगली डुबोता हूं, क्या से शुरुआत कर दिया, यानी कि आप इस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में दे सकते हैं। आप कह सकते हैं यस या आप कह सकते हैं नो, तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं आएगा, सीधा डज या डू से शुरुआत होगी। तो किससे शुरुआत करूं, डज या डू से, डिपेंड किस पे करता है, सब्जेक्ट पे। अब सब्जेक्ट हूं मैं यानी आई, आई के साथ तो यूज होता है डू, तो do I, do I dip my finger into the water. और क्या मैं अपनी उंगली पानी में नहीं डुबोता हूं, क्या से शुरुआत कर दी, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर नहीं आएगा। Do I not dip my finger into the water, do I not dip my finger into the water. तो ये चार तरीके हो गए। अब इसके अलावा एक सेंटेंस और लिखता हूं, पानी में अपनी उंगली कौन डुबोता है। अब यहां पर पूछ लिया कौन डुबोता है, तो W H family member who का यूज होगा, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। लेकिन आप ध्यान दीजिए यहां पर भी जो डुबोता है, डुबोने का काम जो करता है उसके बारे में बताया ही नहीं गया है, यानी सब्जेक्ट है वो, उसी के बारे में पूछा गया है कि कौन डुबोता है। अगर मैं कह दूं रवि डुबोता है, राहुल डुबोता है, तो वही हो जाएंगे मेरे सब्जेक्ट। ऐसे में ये वाली कैटेगरी आएगी, हु डिप, डिप के साथ एस लगा, हु डिप्स क्या, his finger, who dips his finger, his finger मतलब अपनी उंगली, who dips his finger into the water, ऐसे बनेगा ये सेंटेंस। अब आपको यहां पर यह भी लग सकता है कि डिप के साथ मैंने एस क्यों लगाया, इसलिए लगाया क्योंकि जब मैंने पूछा पानी में अपनी उंगली कौन डुबोता है, तो मैंने ये मान लिया कोई एक डुबोता होगा, तो कोई एक डुबोता होगा तो थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा। इसी वजह से थर्ड पर्सन सिंगुलर मानने की वजह से मैंने एस का यूज कर लिया डिप के साथ में। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट सेंटेंस, वो लड़का जीतने की कोशिश नहीं करता। अब यहां पर देखिए सेंटेंस नेगेटिव है, लेकिन करता, करने का काम, ता, कोशिश करना, ये एक वर्ब है, क्रिया है, तो उसी के साथ में लग के आया ता, कोशिश करना की जगह कोशिश करता।
अब पॉइंट एक और है, यहाँ पर आप देख रहे हैं तातिथि के साथ में है है हूँ तो लिखा नहीं है, लेकिन अगर ध्यान से सोचें वो लड़का जीतने की कोशिश नहीं करता, मतलब वो लड़का जीतने की कोशिश नहीं करता है, यही है ना सेंस। तो है है हो हूँ नेगेटिव सेंटेंसेस में जनरली नहीं भी आता है। जैसे मान लीजिए मैं आपसे कहूँ मैं वहाँ जाता हूँ, तो जब अफर्मेटिव कह रहा हूँ तो मैं कह रहा हूँ मैं वहाँ जाता हूँ, लेकिन जब मैं कह रहा हूँ मैं वहाँ नहीं जाता, तो मैं वहाँ नहीं जाता मतलब मैं वहाँ नहीं जाता हूँ, तो इसलिए है है हूँ नहीं आ रहा है, लेकिन सेंस तो वही है ना, तो इसलिए Present Indefinite Tense में। और कोशिश करना यहाँ पर क्रिया है, और कौन नहीं कोशिश करता, वो लड़का, तो सब्जेक्ट कौन है, वो लड़का, that boy, ये मेरा सब्जेक्ट हो गया। That boy does लगाऊँ कि डू लगाऊँ, थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, एक ही है ना, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, तो डज यूज करूँगा। That boy does not, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्रिया क्या है, कोशिश करना, कोशिश करने को क्या कहते हैं, ट्राई, ट्राई, और उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट। अब ऑब्जेक्टिव पार्ट में आया जीतने की, जीतना भी एक क्रिया है लेकिन ऑब्जेक्टिव पार्ट में आ रहा है क्योंकि यहाँ पर मुख्य क्रिया जो है, मेन वर्ब जो है वो कोशिश करना। तो जब कोई वर्ब ऑब्जेक्टिव पार्ट में आती है तो टू के साथ में यूज कर लेते हैं, टू विन। कैसे, देखिए सेंटेंस बनाता हूँ। That boy does not try, does not try, किस चीज की कोशिश नहीं करता, जीतने की। जीतना भी एक क्रिया है तो टू के साथ आ गया टू विन। आप शर्ट पर बहुत ज्यादा ब्रश रगड़ते हो, ये सेंटेंस अफर्मेटिव है। कौन रगड़ता है, रगड़ना एक क्रिया है, कौन रगड़ता है, आप रगड़ते हो, तो सब्जेक्ट कौन है, आप, यू। यू के साथ रब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्रिया है रगड़ना, रगड़ने को रब कहते हैं, रब। रब के साथ एस या ई एस का यूज करूँ या ना करूँ, एस और ई एस का यूज तो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ होता है, मेरा सब्जेक्ट है यू, यू तो एक सेकंड पर्सन सब्जेक्ट है, तो इसका मतलब मैं नहीं करूँगा। यू रब, उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट, आप रगड़ते हो, यू रब, क्या रगड़ते हो, ब्रश, बहुत ज्यादा रगड़ते हो, किस पर रगड़ते हो, शर्ट पर। You rub the brush too much on the shirt, on the shirt, ठीक है, you rub the brush too much on the shirt. वो दीवार पर क्या चिपकाती है, क्या चिपकाती है, क्वेश्चन मार्क, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, क्या के लिए आप कहेंगे व्हाट। उसके बाद डज लगाऊँ या डू लगाऊँ डिपेंड करेगा सब्जेक्ट पे। मेरा सब्जेक्ट कौन है, वो दीवार पर क्या चिपकाती है, चिपकाने का काम कौन करता है, वो। यहाँ पर कोई लड़की है तभी तो मैं कह रहा हूँ चिपकाती है, वरना मैं कहता चिपकाता है। तो लड़की है, लड़की के लिए शी, ये एक थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, डज का यूज करेंगे।
What does she, और चिपकाना, चिपकाने को क्या कहते हैं? चिपकाना मेरी क्रिया है, चिपकाने को कहते हैं stick, S T I C K. What does she stick objective part. Objective part क्या है? दीवार पर, on the wall. What does she stick on the wall. कौन कौन खाना अच्छे से नहीं चबाते हैं? कौन कौन खाना अच्छे से नहीं चबाते हैं? सोचिए। देखिए नेगेटिव भी है, इंटरोगेटिव भी है, ठीक है। चबाना, चबाना यहां पर एक क्रिया है, चबाते हुए आप कोई काम कर रहे हैं, क्रिया है। चबाने को च्यू कहते हैं, सी एच ई डब्ल्यू, ठीक है। सब्जेक्ट कौन है? कौन है वो जब, जो चबाने का काम नहीं कर रहा है? यहां पर तो सब्जेक्ट के बारे में पता ही नहीं चल रहा है, क्योंकि मैं सब्जेक्ट के बारे में ही तो पूछ रहा हूं। कौन कौन खाना अच्छे से नहीं चबाते हैं? मान लीजिए राहुल और रवि नहीं चबाते हैं, तो सब्जेक्ट है राहुल और रवि। तो चबाने के काम को जो कर रहा है, जो करता है या जो नहीं करता है, उसके बारे में पूछा जा रहा है कौन कौन नहीं चबाते हैं। तो नेगेटिव भी है, इंटरोगेटिव भी है, और सब्जेक्ट के बारे में ही डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर पूछ रहा है। ऐसे में इसके हिसाब से बनेगा कौन कौन को हम कहते हैं हु ऑल, हु ऑल। अब चूंकि वो एक से ज्यादा को रेफर कर रहा है तो डू का यूज करेंगे। Who all do not chew the food, खाना अच्छे से, well. Who all do not chew the food well. अब आपको समझ में आ रहा है, थोड़ा थोड़ा आइडिया हो रहा है ना? अच्छा, और सेंटेंसेस लेते हैं, थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगी। वो लड़के दौड़ने के बाद हांफते क्यों हैं? बहुत इंटरेस्टिंग सेंटेंस है। आप ये तो देख लिया आपने कि इंटरोगेटिव है, यहां पर आ रहा है क्यों, क्यों के लिए हम कहेंगे W H family member Y, ठीक है। वाई के बाद डज लगाएंगे या डू लगाएंगे, ये डिपेंड करेगा सब्जेक्ट पे। कौन हांफते हैं की बात हो रही है? वो लड़के, तो सब्जेक्ट हैं वो लड़के। वो लड़के एक से ज्यादा हैं, दोज बॉयज, दोज बॉयज, ये हो गया मेरा subject. Why do those boys, why do those boys, हांफने को क्या कहते हैं? क्योंकि क्रिया क्या है? हांफना, हांफने को गैस्प कहते हैं। उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट में आया दौड़ने के बाद, वो लड़के दौड़ने के बाद हांफते क्यों हैं? Why do those boys gasp after running, after running. अच्छा, यहां पर देखिए कितना इंटरेस्टिंग एक चीज है। अगर ये दौड़ने के बाद ना होता, क्योंकि दौड़ना भी एक क्रिया है, आपके मन में आ सकता है कि इस सेंटेंस में क्रिया है दौड़ना, लेकिन सवाल यह है कि सब्जेक्ट किस काम को करता है? हांफता, तभी तो है Present Indefinite Tense।
वो लड़के हाँफते क्यों हैं? Why do those boys gasp ये तो हो गया सेंटेंस लेकिन अब इसमें जुड़ गया दौड़ने के बाद, और बाद के लिए, किसी चीज के बाद के लिए आफ्टर का यूज करते हैं, और आफ्टर के बाद जब कोई वर्ब आती है तो उसकी आईएनजी फॉर्म का यूज किया जाता है। और हमेशा ध्यान रखिए, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर ये हुआ, ये ऑक्सिलरी वर्ब या हेल्पिंग वर्ब जिसे आप कहते हैं, ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपके सेंटेंस की मेन वर्ब है। तो कोई पूछे मेन वर्ब क्या है सेंटेंस की, गैस। और ये तो ऑब्जेक्टिव पार्ट में है, और ऑब्जेक्टिव पार्ट में जो वर्ब आती है, अगर डायरेक्ट आती तो टू के साथ यूज कर सकते थे, आफ्टर के बाद आ रही है, के बाद का सेंस आ रहा है आफ्टर, उसके बाद तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म का यूज करते हैं। तो ये थोड़ा सा नॉलेज भी आप गेन करते जा रहे हैं। ये काम कौन करता है, इस सेंटेंस में आप देखिए कौन करता है, जो करता है उसी के, वही तो सब्जेक्ट है। कौन करता है, हु। अब क्या कहें, हु, अब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आनी है। बताइए यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या है। देखिए सोचिए, ऐसे सोचिए, मान लीजिए मैं कहता ये काम राहुल करता है, तो राहुल करता है, करना, करने को भी तो कुछ कहते हैं, करने को क्या कहते हैं, करने को कहते हैं डू। देखिए डू एक ऑक्सिलरी वर्ब भी है, लेकिन डू एक मेन वर्ब भी है, और डू का मतलब होता है करना। तो यहां पर मेन वर्ब है डू, हु, अब यहां पर मेन वर्ब आई डू, कौन करता है, हु डू. अब डू के साथ ऐसे यस लगाऊं या नहीं लगाऊं? अब देखिए जब मैं कह रहा हूं ये काम कौन करता है, तो क्वेश्चन पूछने वाला हूं मैं, तो मैं ये मान के चल रहा हूं किसी एक की बात है। अगर मेरे मन में होता कि एक से ज्यादा लोग हैं तो मैं क्या कहता, ये काम कौन करते हैं, कौन करते हैं बोलता। मैंने कहा ये काम कौन करता है, यानी कोई एक, तो ऐसे में सिंगुलर ट्रीट कर रहा हूं तो एस ई एस लगेगा। और आप जानते हैं कि डू, डू इसके एंड में ओ आ रहा है तो डू के साथ तो ई एस लगता है, डज, इसीलिए तो डज बनता है, डज। Who does, objective part में क्या है, ये काम, this work, who does this work. अगर ये सेंटेंस ऐसा होता, ये काम कौन कौन करते हैं, ये काम कौन कौन करते हैं, तब मैं क्या कहता, कौन कौन के लिए हु ऑल, हु ऑल, ठीक है, डू, उसके साथ ई एस तो नहीं लगाता फिर मैं, क्योंकि वो थर्ड पर्सन सिंगुलर नहीं ट्रीट होता। मैं कह रहा हूं ये काम कौन कौन करते हैं, यानी वो जो कौन कौन है वो एक से ज्यादा है, और W H family member subject को रेफर कर रहा है, जब सब्जेक्ट एक से ज्यादा है तो एस ई एस का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। Who all do this work, ऐसे बनता है ये सेंटेंस।